नमस्कार दोस्तों, आज चलेंगे हम बारत अविम्समकालिन विस्वस है, जो कि क्लास नाइन्थ है, NCRT HD नमक सब्जेक्ट लिपार्ट पुस्तक है, जिसमें के पार्ट शिक्स है, किसान और कास्तकार, अमेरिका में इसके कुछ महतुपन प्रश्णों को जानेंगे, आई चलते हैं, सबसे पहले क्वसन है, कि अमेरिका में आया एक गेहों की खेती में उच्छाल और बाद में परावणी संकर से हमें क्या सबक ले सकते हैं, तो हमें पारिस्तक दिल संतिलन का आदर करना चाहिए, हमें पनों को अंदा धंद काटकर आदिक्तम भूमीं पर क्रशी नहीं करनी चाहिए, सूखे एवं उचित्ता अपमान के लिए हमें परावण की सबक्षा करनी चाहिए, दूसरा पसन है, एंग्लेंड में ओध्यक्रांथी ने कैसे प्रकार क्रशी को प्रभावित किया, परावण के किसान त्रैसिंग वसीनों का विरूध करनी के नहीं कारण थे, नुमर एक, गरीब Punjab समझते थे, कि ये मसीन आँए, नुमर दो समझते थे, बड़े किसान जमीदार बढ़नहियां अंदूल अनको और बढ़ादेंगे, नुमर्ट दिन आम जनता का हिस्तों में बढ़ गई उन्हें अपने रोजगार के लिए संगर्स करना पूर रहा था अगला कुस्तन है कैप्टन स्विंग कों था कैप्टन स्विंग के एक कालपनिक नाम था जो सर्भारा वर्ग थ्रैसिंग मसीनों के विरोधियों का प्रतिन अधुत करता था कैप्टन स्विंग के नाम से डरावने पत्र लेखे जाते थे इसके द्वारा धनिया जमीदार लोगों को थ्रैसिंग मसीनों के विरोध में धंकियां दी जाते थे किन कारणों से इंगलेंड में क्रसी उत्पादों की मांग बढ़ने के तीन कारणा थे नमर एक बढ़ती जन संख्या, नमर दो सहरी करण, नमर तेन फ्रांस से युद्ध, नमर चाल अध्यवक क्रांती इन कारणों से इंग्लेंड में क्रसी उतपातों की मांग बढ़ गई थी इंग्लेंड में बाड़ाबंदी क्यों आवस्यक हो गई थी उसके दो कारणत क्या थे एक तो था कि भूमी पर लम्मी अब्दी की निवेश के कारण और दूसर था धनी किसानों को अपने इंतरन की भूमी को फिक्सित करने के लिए बाड़ाबंदी अवस्यक हो गई थी अगले क्रसी क्रांती सबसे पहल किस देश में हुए तो ये इंग्लेंड में हुए बाड़ाबंदी अंदलों को बढ़ाने वाले कारक्या थे तो इंग्लेंड में बढ़ती जनसंख्या और अनाजयों की बढ़ती मांग थे प्रैसी उक्तपादों की उच्ची कीमतें थे भूमी पर लम्मे अब्दी की निवेस करने के लिए निवेस करने के लिए थे धनी कसानों और अपने नियंत्रन की भूमी को विक्सित करने के तो मुक्त भूमी समापत हो गई थी उस समय छोटे कसानों ने अपनी भूमी बड़े कसानों को बीचती थी बड़ी संख्या में गरीब गाहा छोड़ गई थे उन रोजगार तो रोजगार के लिए संगर्स करना पड़ा था अगला कुस्सान है अमेरिका माय गयों घेती मोचाल और बाद में किस प्रकार परेवने संक्रत पन हो गई तो ग्रेट प्लैन में गयों के घेती विस्तार पे कई समस्या है विस्तार से वही उसकी कई समस्या उतपन होई तो 1930 के दसक में दूलवरी आंदी ने तच्छी मेतानो का अप्रदन कर दिया था काले वर्फील तूफन अक्सर चलने लगे थे जैसे ही दूलवरी आदिया चलती तो लोगंदे हो जाते और जानवर दंग उठकर मर जाते थे है कि अग्रेज अफीम के खेटी के लिए भारते कसानों पर क्या दबाब डल ले थे कि धूलिए यह फिम के बाजर कविस्तार चिन तक हो गया था और बंगल प्रादकर कर लेने के बाद आंग्रेज ने अफीम के खेटी करने का तो निस्चीए कर लिया था हुला को सनाय इच्छा ना होती हुए भी अफिम के खेती करने के लिए मजबूर क्यों थे वो किसान तो उनके इच्छा नहीं थे इसलिए भी मजबूर थे क्यों क्यों कि गरीब किसानों के पास कोई जीवी का कोई साधर नहीं था लगान और अपनी आवस्सकता फूरी करना उनका खर्तब्यत बन ला था गयों के मुखिया दोरा किसानों को अग्रम रासी का दिया जाना था अग्रम रासी लेकर किसान मुकर नहीं सकते थे अगला कुस्छण है बाड़ते किसानों के अफेम के खेती के प्रतुदा सिनता के कारणने कबर्मन की जी चैसे अच्छी फसल फसल अच्छी भूमी पर पैदा की जाती थी जो गाओं के समीर तथा उपजाव उती थी इस भूमी के वे दाने पैदा करती थे जो अफीम पैदा करने में लगे थी दार एंगटियां भूमी पर पैदा करने लगे जैसे उन्हें साव धंपरे सानी होने लगे थी बहुत से कसानों के पास भूमी नहीं थी, अच्छी भूमी के लिए उन्हें अधिक लगान देना पड़ता था तीसरा, अफियूम के खेती का एक कठिन प्रेक लिया है, जिसमें अधिक प्रिस्टरम के अवसे खत पड़ती थी इसे जैसे किसान अनपसलों के खेती पर पुरा ध्यान नहीं दे पहते थी चौथा, बेट्रेस अफियूम उत्पालगों के बहुत कम मूर ले दे थी जैसे किसानों वो घाटा होता था नेक्स्ट परसन है, अमेरिका में फसल काड़ने वाली मसीनों की तीन हानियों होता ही है तो अमेरिका में गरीब किसानों के इन मसीनों से दुख पहुंचा जन्होंने उधार लेकर मसीने खरी दे थी वे करज नहीं चुका पाई, नई मसीन और तकनिक के कारणा हासे काम करने वाली मजदूरों में बेरोई गरी बढ़ गई सैक्रों परसानों ने भूमे छोड़ दे और नौकरी के तिलास में निकल पड़े अगला क्वेशन है, अमेरिका में फसल कट्राइवली मसीनों की लाव क्या थी, कि गया हूं उत पादन में ब्रद बिस्तार हो गया था, फसल पकने के कुछ समय बाद फसल काड़ लिया थी, और यह मसीन एक दिन में 16 सरमकों के बड़ावर पसल काड़ सकती थी, इस मसीन के क क्वेशन को डिटेल्स में जानने के लिए, इक रप्या चैनल को लाइक करें, सेयर करें, और सब्सक्राइब करें, सुगाएं, धन्यवाद